जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। आइए बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इसमें हम देखेंगे तीनों अवस्थाएं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, infancy, childhood और adolescent. इन तीनों अवस्थाओं से संबंधित जो भी प्रश्न पूछे गए हैं, ये तीनों अवस्थाएं क्या होती हैं, इनकी प्रकृति विशेषताएं क्या होती है, आइए देखते हैं इन तीनों अवस्थाओं को एक ही वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों।
चलिए शुरू करते हैं।
अवस्था infancy के बारे में छोटी सी टॉपिक के बारे में फटाफट देख लेते हैं, इसका अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं और गुण क्या होती है। एक बार देख लें तो चीज़ें क्लियर हो जाती है। तो चलिए देखते हैं इसका अर्थ, परिभाषा, इसकी विशेषताएं क्या है दोस्तों। तो देखिए, infancy यानी कि शैशवावस्था, बालक के जन्म लेने के उपरांत की अवस्था को शैशवावस्था कहते हैं। मतलब जीरो से, इसका उम्र कोई पूछे तो जीरो से छः साल की अवस्था को शैशव शैशवावस्था कहते हैं। यह अवस्था छः वर्ष तक मानी जाती है। विकास अवस्थाओं में शैशवावस्था का अपना विशेष स्थान है। शैशवावस्था में बच्चों के भावी जीवन का निर्माण होता है, यही वो बेस होता है, इसी के ऊपर जाके पूरे भविष्य का निर्माण होता है। सभी अवस्थाओं में शैशवावस्था सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। यह अवस्था अवस्था ही वह आधार है जिस पर बालक के भावी जीवन जीवन का निर्माण किया जाता है। ठीक है, वही बात है, हर चीज़ आप जानते हैं, बस एक बार देख लीजिए। ओके, जीरो से छः साल। ओके, तो ठीक है, आगे देखते हैं। शैशवावस्था को दो भागों में बांटा गया। जन्म से लेकर तीन वर्ष तक की अवस्था को पूर्व शैशवावस्था तथा जन्म से लेकर सॉरी तीन वर्ष से छः वर्ष की अवस्था को उत्तर शैशवावस्था कहते हैं। ओके, प्री infancy और पोस्ट infancy इसको कहते हैं। जीरो से तीन कौन सा है भाई? जीरो से तीन पूर्व शैशवावस्था और तीन से छः उत्तर शैशवावस्था। तो ये हो गई शैशवावस्था के बारे में सामान्य जानकारी और बहुत छोटी छोटी सी इसकी डेफिनेशन है। देखिए, नाम याद ना भी रहे तब भी आपको डेफिनेशन लिखना है। क्या होता है डेफिनेशन, बहुत आसान है। शैशवावस्था जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल है, न्यूमैन ने कहा था। ओके, वैलेंटाइन ने कहा था कि शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है। ओके, फ्रायड के अनुसार शैशवावस्था की परिभाषा, बालक को जो कुछ बनना है प्रारंभ के चार पाँच वर्षों में बन जाता है। तो ये छोटी छोटी सी तीन टॉपिक, ठीक है। क्या है भाई ये शैशवावस्था जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल है, शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है और बालक को जो कुछ बनना है प्रारंभ के चार पाँच वर्षों में बन जाता है। अब आइए देख लेते हैं शैशवावस्था यानी कि infancy के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, इसकी गुण और इसकी प्रकृति क्या होती है। तो देखिए, जीरो से छः साल के बच्चे की आप कल्पना करिए कि जीरो से छः साल का बच्चा कल्पना जगत में विचरण, वो आराम से अंगूठा अंगूठा ऐसे मुंह में लेके आराम से अपनी कल्पना जगत में सो रहा होगा, अपना आराम से रहता है। पराश्रित होना, दूसरों पे आश्रित होना, हर चीज़ के लिए उसको गोद में उठाना, जो भी उसकी दिनचर्या के काम है वो कराने के लिए परास पराश्रित, दूसरों पे आश्रित रहता है। दोहराने एवं अनुकरण की प्रवृत्ति, मतलब नकल करने की, दोहराने की, उसको बोल दीजिए तो वो मुंह बना के ऐसे दोहराता है, कितने क्यूट होते हैं ना बच्चे। तो प्रमोशन और रिपीट एंड स्टिमुलेशन, ठीक है। दूसरा शारीरिक विकास में तीव्रता। उसके बाद क्या होता है, जन्म के बाद बच्चों की शारीरिक विकास में तीव्रता होने लगती है, ठीक है। छः महीने, सात महीने, आठ महीने, जीरो से छः साल के बीच में काफ़ी ज़्यादा उनके बॉडी में चेंजेस आ जाते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों, सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता। ऑब्वियसली बात है, वो सीखने लगते हैं। नैतिकता का अभाव, नैतिकता कहाँ से होगा, अभी तो वो छोटा बच्चा है तो उसके अंदर नैतिकता होगा ही नहीं, तो नैतिकता का अभाव रहता है। आत्मगौरव की प्रवृत्ति, आत्मगौरव की उसके अंदर प्रवृत्ति होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार, मतलब बेसिक स्पिरिचुअल बिहेवियर, छोटा सा मूल स्पिरिचुअल, you know cute से लगना, प्यारे लगना, मासूम लगना, तो मूल, अ, प्र-, प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार मतलब इस बेसिक स्पिरिचुअल बिहेवियर उनके अंदर होता है। सामाजिक भावना का विकास, सामाजिक भावना का विकास होने लगता है, समाज को वो देखने लगते हैं, ठीक है, शुरू कर देते हैं बच्चे देखने जीरो से छः साल में। एकांत में खेलने की प्रवृत्ति, अकेले चुपचाप, ज़्यादा उसको हल्ला करेंगे शोर करेंगे तो रोने लग जाएगा, तो एकांत में खेलने की प्रवृत्ति होती है जीरो से छः साल, यानी कि शैशवावस्था, infancy बच्चों में, और मानसिक योग्यता का विकास होना शुरू हो जाता है, ठीक है, मानसिक योग्यता। तो ये टेट के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि अब मान लीजिए पूछ लिया जाएगा कि कोई बच्चा एकांत में खेलना पसंद करता है, उसकी अवस्था बताइए, तो शैशवावस्था, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन टेट में पूछे जाते हैं। इन केस अगर बीएड के आपके एग्जाम में पूछ दिया तो आप इजीली लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, ये आपके ग्यारह पॉइंट हो गए। जीरो से छः साल याद रखिए, बाकी तो आप खुद बना ही सकते हैं, आ, बच्चों को बहुत खिलाया होगा आपने। ओके, बाल्यावस्था की विशेषता क्या है और बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप क्या होता है, तो फटाक से वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले जान जाइए कि किशोरा सॉरी बाल्यावस्था कहते हैं किसे, छः से बारह साल, कुछ किताबों में पाँच से बारह साल भी देता है, लेकिन छः से पाँच के बाद लिखा होगा, ठीक है, तो छः से बारह साल की अवस्था को किशोरावस्था। अब बिल्कुल आपको याद करना है अपने घर के किसी ऐसे बच्चे के बारे में जिसकी उम्र पाँच से लेकर बारह साल के बीच में हो, ठीक है, कोई भी हो सकता है, आपका भतीजा, भांजा, आपका छोटा भाई, दीदी का लड़का, कोई भी हो सकता है, तो आप उसको याद करिए, ठीक है। अब देखिए विद्वानों ने बाल्यावस्था को छः से बारह वर्ष तक का माना है। इस प्रकार से शैशवावस्था एवं किशोरावस्था, ठीक है, तो शैशवावस्था कौन सा है भाई, छः साल से पहले की अवस्था शैशवावस्था, और बारह साल के बाद की अवस्था को किशोरावस्था। तो शैशवावस्था एवं किशोरावस्था के मध्य की अवस्था को बाल्यावस्था कहा जाता है। शैशवावस्था पूरी करने के बाद बालक बाल्यावस्था में प्रवेश करता है। अब यहाँ देखिए, शैशवावस्था में बालक का शरीर और मन दोनों अविकसित दशा में होता है, बहुत नाजुक होते हैं। वह प्रत्येक बात के लिए दूसरों पर निर्भर रहता है। कैसे भाई? जैसे कि सीढ़ियों पर चढ़ना हो, बालक शैशवावस्था में नहीं चल पाएगा, ठीक है, कहीं बाहर जाना हो तो नहीं जा पाएगा। लेकिन अब यहाँ क्या होता है, बाल्यावस्था में जैसे ही बाल्यावस्था में बालक प्रवेश करता है, वो थोड़ा बहुत आत्मनिर्भर होने लगता है, उसकी गतिविधियों का दायरा बढ़ जाता है। यानी कि वो बच्चा जो पहले केवल बेडरूम में खेला करता था, बिस्तर पर खेला करता था, अब वो नीचे आके खेलना, पार्क में दौड़ना, सीढ़ियों पर चढ़ने की कोशिश करना, खिलौने के पास जाना, you know शीशे, कंघी, ये सब छूना, तो ये सब उसकी थोड़ी सी अवस्थाएं बढ़ जाती हैं, उसकी गतिविधियां बढ़ जाती हैं, ठीक है। तो बाल्यावस्था मतलब सिंपल से आप समझ सकते हैं छः से बारह साल। अब ये देखिए, किलपैट्रिक ने बाल्यावस्था को क्या कहा, प्रतिद्वंद्वता का काल माना गया है, माना है, ठीक है। जबकि कुप्पू स्वामी के अनुसार बाल्यावस्था में अनेकों परिवर्तन देखा जा सक देखे जा सकते हैं, ठीक है। तो बाल्यावस्था का मतलब छः से बारह साल, इसमें आपने देखा कि ये शैशवावस्था के बाद और किशोरावस्था से पहले की का अवस्था है। और शैशवावस्था में शेष अवस्था में शरीर और मन दोनों अविकसित दशा में होते हैं, वो प्रत्येक बात के लिए दूसरे पर निर्भर करता है, परंतु बाल्यावस्था में प्रवेश करने के बाद बालक आत्मनिर्भर होने लगता है। तो ये थोड़ी सी इसकी अर्थ हो गई। अब जल्दी से इसकी थोड़ी सी विशेषता देखते हैं। तो शारीरिक तथा मानसिक में स्थिरता, ठीक है। अब वो थोड़ी चीज़ों को समझना लगे, समझने लगेगा, उसको कह दिया जाए उसे नहीं छूना है तो वो चीज़ों को थोड़ा समझने लगेगा, तो शारीरिक और मानसिक मानसिक विकास में स्थिरता आ जाएगी। और दूसरा मानसिक योग्यताओं का विकास, और बातों को समझने लगेगा, बातों को जानने की कोशिश करेगा, ठीक है।
प्रबल जिज्ञासा की प्रकृति, प्रबल जिज्ञासा के प्रति मतलब 6 से 12 साल का बच्चा, आप देखिएगा वो हर चीज़ जानने की कोशिश करेगा। सूरज लाल है तो क्यों लाल है, आसमान में तारे हैं तो क्यों तारे हैं, ऐसा है तो क्यों ऐसा है, वैसा है तो क्यों ऐसा है, तो प्रबल जिज्ञासा की प्रकृति हो जाएगी, हर चीज़ वो जानने की कोशिश करेगा। और चौथा है दोस्तों वास्तविक जगत से सम, सम, संबंध सामूहिक। अब देखिए इसमें क्या होगा कि वो थोड़ा सा लोगों के बीच में रहना, जैसे कि दादा दादी के पास रहना, नाना नानी के पास रहना, बुआ जी चाचू के पास रहना, तो उसका वास्तविक जगत से संबंध हो जाएगा और सामूहिक रूप से रहना पसंद करेगा। नेक्स्ट दोस्तों खेल कूदों में भाग लेने की प्रवृत्ति, सीढ़ियों से कूदने की कोशिश करना, ठीक है, छत, बिस्तर से सोफे से कूदने की कोशिश करना, तो खेल कूद में उसकी थोड़ी सी रुचि बढ़ जाएगी। रचनात्मक कार्य में रुचि, इधर से उधर करना, कभी आटा सानने की कोशिश करना, तो ये सारी चीज़ें बढ़ती जाती हैं छः से बारह साल में। आप बस हेडिंग्स देखिए, बाकी तो आपको स्वयं ही लिख सकते हैं। आत्मनिर्भरता होना, आत्मनिर्भरता मैंने बताया आपको, वो कोशिश करेगा कि स्वयं से सीढ़ियों से उतर जाए, कोशिश करेगा स्वयं से बाल झाड़ने की कोशिश, स्वयं से शूज़ पहनने की, चप्पल पहनने की कोशिश करेगा। औपचारिक शिक्षा प्रारंभ, अब छः से बारह साल के बच्चों को हम लोग औपचारिक शिक्षा शुरू कर देते हैं, A for apple B for ball, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें उसको बताना शुरू कर देता है, क्योंकि इससे पहले भी शुरू हो जाता है, मगर हाँ बाल्यावस्था में ये सारी चीज़ें शुरू हो जाती हैं, स्कूल्स भी जाने लगते हैं बच्चे, ठीक है। और प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा का मतलब क्या होता है कि अपने कजन्स के साथ, अपने सिबलिंग्स के साथ, अपने भाई बहन के साथ एक प्रतिस्पर्धा हो जाती है, ठीक है, कि मेरे पापा, मेरे मम्मी, मेरी मम्मी मुझे ज़्यादा प्यार करती है, तो इस प्रकार की एक प्रतिस्पर्धा हो जाती है, ठीक है। आ, मेरा, मेरे, मेरे कपड़े ज़्यादा अच्छे हैं, मेरे खिलौने ज़्यादा अच्छे हैं, तो इस प्रकार की प्रतिस्पर्धा की भावना उत्पन्न हो जाती है बाल्य अवस्था में, ठीक है। तो अब देखिए इसी को इंग्लिश में लिख दिया गया है, तो stability in the physical and mental development, development of the mental abilities, the nature of strong curiosity, the relationship to the real world, okay, tendency to participate in a group sport, interest in a creative world, self reliance, okay. Next one is the commencement of the formal education और कॉम्पिटिटिव स्पिरिट, ओके। तो ये दोस्तों हो गई बाल्यावस्था की विशेषताएं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों कि बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए और शिक्षा के स्वरूप की प्रकृति कैसी होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए जिज्ञासा की संतुष्टि, शिक्षा इस प्रकार हो कि बच्चे के क्वेश्चंस को आप फुलफिल करें, उसकी जिज्ञासा को संतुष्ट करें, सर्टिफिकेशन ऑफ क्यूरियोसिटी, ओके। रचनात्मक कार्यों की व्यवस्था, वो उसमें रचनात्मक कार्य, ड्राइंग बनाना, कुछ गेम्स बनाना, प्रोजेक्ट्स बनाना, तो इन सारी चीज़ों की व्यवस्था होनी चाहिए। पर्यटन की व्यवस्था, पर्यटन की व्यवस्था मतलब बच्चों को थोड़ा सा क्लास में से घूमने का, एक क्लास से दूसरे क्लास में थोड़ा फील्ड में ले जाके, तो पर्यटन की व्यवस्था थोड़ी सी होनी चाहिए, ठीक है, बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप। और सामूहिक क्रियाओं का आयोजन, कई बच्चों को एक साथ रह के पढ़ाना जाए, पढ़ाया जाए, तो इस टाइप के बच्चे में इंटरेस्ट लेते हैं। संग्रह प्रवृत्ति का प्रोत्साहन, संग्रह प्रवृत्ति का प्रोत्साहन, ठीक है। Promotion of the collection instincts, मतलब उनसे ऐसा कहिए कि कि वो कलेक्शन इंस्टिंक्ट, मतलब कि कुछ चीज़ें कलेक्ट, ये गांधी जी की फ़ोटोज़ कलेक्ट करना, you know cyber cafe से निकलवा के लाना, तो ये एक संग्रह प्रवृत्ति का प्रोत्साहन उनको देना चाहिए। सामाजिक गुणों का विकास पे ध्यान देना चाहिए कि सामाजिक गुण का मतलब ये नहीं कि जाके राजनीति पे बात करें, छः से बारह साल के बच्चा क्या सामाजिक काम करेगा, लेकिन हाँ उन्हें स्टार्ट कर देना है कि इधर उधर डस्ट कप कचड़े नहीं फेंकते, डस्टबिन का यूज़ करते हैं, ठीक है, इधर उधर स्क्रैचेस नहीं करते, लिखते नहीं, तो सामाजिक गुणों का विकास बाल्यावस्था में हो जाना चाहिए, शुरू हो जाता है। तो बाल्यावस्था की जो शिक्षा का स्वरूप है उसमें सामाजिक गुण को अध्ययन कराना चाहिए। सातवां दोस्तों अध्यापकों का स्नेह युक्त व्यवहार। अब चूंकि बच्चे छोटे हैं तो बड़े प्यार से ही पढ़ाना पड़ता है, तो इसमें शिक्षा का स्वरूप अध्यापकों का स्नेहयुक्त व्यवहार होता है, ठीक है। नैतिकता का विकास करना चाहिए बच्चों में, शारीरिक विकास और करके सीखने की विधि पर बल देना चाहिए। तो ये था दोस्तों दो इंपॉर्टेंट पॉइंट, शिक्षा का स्वरूप कैसे होना चाहिए और बाल्यावस्था की विशेषताएं क्या है। बाल्यावस्था छः से बारह साल की अवस्था होती है कि शैशवावस्था के बाद और, और किशोरावस्था से पहले की अवस्था बाल्यावस्था कहलाती है। उम्मीद है दोस्तों थोड़ी बहुत हेल्पफुल रहेगी वीडियो को। देखिए जो भी अवस्थाएं हैं उसको ऐसे शॉर्ट वीडियो में देख लेंगे ताकि एग्जाम्स में आए तो कुछ, देखिए हर सबको पता है, I agree कि इसमें मैंने कोई नई चीज़ नहीं बता दी, ये सबको पता है, लेकिन हाँ एक चीज़ एग्जाम्स आने वाले हैं तो थोड़ा सा दिमाग में रिकलेक्ट हो जाएगा तो इजीली लिखा जा सकता है। नेक्स्ट अवस्था एडोलसेंस यानी किशोरावस्था के बारे में बात कर लेते हैं छोटे से टॉपिक में, इसकी अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं और गुण जान लेते हैं, क्योंकि हो सकता दोस्तों किशोरावस्था की अवधि बारह से अठारह साल मानी गई है। ओके, बारह से अठारह साल की अवस्था को किशोरावस्था माना गई। तो मानव विकास की सबसे विचित्र तथा जटिल अवस्था किशोरावस्था कहलाती है। ओके, इसका काल बारह से अठारह वर्ष तक रहता है। इसमें होने वाले परिवर्तन बालक के व्यक्तित्व के गठन में महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करते हैं। यहाँ देखिए उसके व्यक्तित्व गठन में महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करते हैं, ठीक है। जैसी उसकी संगत वैसा उसका व्यक्तित्व बनेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बारह से अठारह साल के बच्चा का बच्चा अगर किसी सही दिशा में चला गया तो उसकी व्यक्तित्व सही दिशा में चली जाएगी, खराब दिशा में चला गया तो खराब दिशा में चली जाएगी। शिक्षा के क्षेत्र में इस अवस्था का विशेष महत्व है। ओके, तो देखिए ई ए किलपैट्रिक ने लिखा है, इस बात पर कोई मतभेद हो ही नहीं सकता कि किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल है। होता ही है भाई, बहुत सारे दिमाग में ख्याल आते हैं, झगड़ा वगड़ा बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। ओके, स्टैनले ने क्या कहा था भाई? स्टैनले ने, स्टैनले हॉल के अनुसार किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की आवश्यकता है, अवस्था है, ठीक है। तो ये स्टैनले ने कहा था। ये क्यों कहा था विरोध की अवस्था? पता है यहाँ पे ना हम बहुत अपोज करने लगते हैं, विरोध करने लगते हैं, मतलब अपनी ओपिनियन देने लग जाते हैं किशोरावस्था में। किशोरावस्था का शाब्दिक अर्थ देख लीजिए। किशोरावस्था को अंग्रेजी में एडोलसेंस कहते हैं। किशोरावस्था शब्द अंग्रेजी के एडोलसेंस का हिंदी रूपांतरण है। एडोलसेंस शब्द लैटिन भाषा के एडोलिसियर से बना है, जिसका अर्थ होता है परिपक्वता की तरफ बढ़ना। अतः शाब्दिक अर्थ के रूप में हम कह सकते हैं कि किशोरावस्था वह काल है जो परिपक्वता की तरफ संक्रमण करता है या अग्रसित होता है या बढ़ता है, ठीक है। तो इसका शाब्दिक अर्थ क्या हो गया? किशोरावस्था का शाब्दिक अर्थ हो गया परिपक्वता की तरफ बढ़ना, ठीक है, क्योंकि किशोरावस्था को इंग्लिश में एडोलसेंस कहते हैं और एडोलसेंस लैटिन भाषा के एडोलसियर से बना है, जिसका अर्थ होता है परिपक्व की तरफ बढ़ना। तो ये हो गया दोस्तों शाब्दिक अर्थ। अब इसकी परिभाषा देख लेते हैं। परिभाषा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप स्वयं ही परिभाषा बना के लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी कुलहन के अनुसार किशोरावस्था बाल्यकाल तथा प्रौढ़ अवस्था के मध्य अत्यधिक परिवर्तन का संक्रमण काल है, ठीक है, सबसे ज़्यादा चेंजेस इसमें होता है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों मानते हैं जासिल्ट, सॉरी, जारसिल्ट के अनुसार किशोरावस्था वह अवस्था है जिसमें मनुष्य बाल्य अवस्था से परिपक्वता की ओर बढ़ता है। बाल्य अवस्था बचपना से आप परिपक्वता की ओर बढ़ जाते हैं। ओके, स्टेनले हॉल के अनुसार किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है। फटाक से इसके अच्छा इंग्लिश में भी देख लेते हैं। Adolescence is the transitional period of a great change between childhood and adulthood. Okay, adult sorry adolescence is the Stage by which man progress from childhood to maturity, आप बचपना से मैच्योरिटी की तरफ बढ़ते हैं। और according to Stanley Hall adolescence is the period of a great conflict, tension, storm and the conflict. Okay, तो ये हो गया तीन परिभाषाएं। अब इसकी विशेषता देख लेते हैं, तो चाहे विशेषता कह लीजिए, गुण कह लीजिए, प्रकृति कह लीजिए, एक ही बात हो गई। तो इसमें शारीरिक विकास होता है किशोरावस्था में, मानसिक विकास होता है, कल्पना की बहुलता, सोच में मतलब दुनियादारी की सोच में, इसी में हम खोए रहते हैं किशोरावस्था में, 12 से 18 साल, ठीक है, तूफान का साल, तूफान की अवस्था का। विद्रोह प्रवृत्ति, विद्रोह प्रवृत्ति मतलब अक्सर पेरेंट्स से मतभेद हो जाते हैं, अपनी ओपिनियन हम देना चाहते हैं। आत्मकेंद्रित होना, भाई अपनी ओपिनियन, सेल्फ भी सेल्फ सेंटर्ड, अपना एक विचार हम प्रकट करने लग जाते हैं इस अवस्था में। अपराध वृत्ति, अपराध वृत्ति का मतलब किशोरावस्था में अक्सर हम अपराध की तरफ मूव करते हैं, जैसे कि अपराध की वृत्ति होती है, जैसे कि कुछ गलत संगत या फिर इन चीज़ों की तरफ में बढ़ना, तो अपराध की वृत्ति होती है किशोरावस्था में। मानसिक स्वतंत्रता की भावना, किशोरावस्था में क्या होता है ना कि बच्चे चाहते हैं कि सेल्फ डिपेंडेंट रहे, मतलब बहुत ज़्यादा बाउंडेशन को अच्छा नहीं लगता, बहुत ज़्यादा उनको समझाना उनको अच्छा नहीं लगता, तो ये नेचुरल है ना, ये ह्यूमन का नेचर है। और दूसरा वीर पूजा की प्रकृति, मतलब एक ना इंसान किशोरावस्था में 12 से 18 में ना एक रोल मॉडल मानने लगता है, एक इंसान को फॉलो करने लगता है, उसी को कहा गया कि वीर पूजा की प्रवृत्ति। और काम भावना मतलब फिजिकल डिजायर हो जाता है, ठीक है, आप ये देखते हैं सेक्सुअल डिजायर भी आने लगता है आ, ये adolescence के अंदर किशोरावस्था। और स्वाभिमान की भावना मतलब सेल्फ रेस्पेक्ट, ना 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 ये कह कैसे दिया, ऐसा ऐसे कैसे कोई कह सकता है ना, ये कैसे हो सकता है, तो तो ये स्वाभिमान की भावना होती है, इसी से विरोधाभास होने लगता है। तो ये था दोस्तों आपके सामने 10 कैरेक्टरिस्टिक्स कह लीजिए, गुण कह लीजिए, नेचर कह लीजिए, ये किशोरावस्था की। उम्मीद है दोस्तों कुछ हेल्पफुल रहा होगा। ये सारी वो चीज़ें हैं जो आप ऑलरेडी जानते हैं, मगर हाँ एक बार देख लेने से चीज़ें क्लियर हो जाती है। उम्मीद है दोस्तों अगर एग्जाम में आएगी तो आप इजीली जरूर इसको लिख पाएंगे। ओके, अच्छा लगा दोस्तों ये जानकारी आपके साथ शेयर करके। आपको कैसा लगा ये जानकारी पाके प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें, मुझे बहुत खुशी होती है आपके कमेंट्स पढ़ के। मिलते हैं कमेंट बॉक्स में, मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत शुक्रिया दोस्तों। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।